प्यारे बच्चों, आज आपके लिए हम एक पोएम लाए हैं, The Kayak. The Kayak का राइटर है एनोनिमस है। एनोनिमस का मतलब होता है गुमनाम। The kayak, kayak का मतलब होता है छोटा सा नाव, वह नाव जो सैर सपाटा के लिए यूज़ किया जाता है, उसका उपयोग किया जाता है। उस पर सिंगल या डबल आदमी बैठ करके उस नदी या समुद्र में वहाँ पे जाके घूमता है, उसको kayak बोलते हैं। यह लकड़ी या प्लास्टिक किसी भी चीज़ का बना हुआ होता है। तो चलते हैं पोएम की ओर। कुछ ऐसे वर्ड है, पहले हम बता देते हैं, उसके बाद हम बताते चले जाएंगे। ब्रिनी, ब्रिनी मतलब होता है खरा पानी या नमकीन। हार्डली मतलब शायद ही होता है। एस्किफ, एस्किफ मतलब होता है छोटा सा नाव, या kayak बोले या एस्किफ बोले, दोनों का मतलब एक ही होता है। पैडल, पैडल मतलब होता है पतवार, जिससे हम नाव चलाते हैं बीच मझधार में, जो पानी काटने के लिए हम जिस चीज़ का यूज करते हैं, उपयोग करते हैं, उसको पैडल बोलते हैं। और जब नाव किनारा में लगा हुआ रहता है तो किनारे से हटाने के लिए, मिट्टी से छुड़ाने के लिए जिस हथियार का यूज करते हैं उसको लेंस बोलते हैं। इसका हिंदी वर्छा या भाला होता है। तो किनारे से हटाने के लिए लेंस का यूज किया जाता है और बीच मझधार में चलाने के लिए पैडल का यूज किया जाता है। ग्लिट मतलब होता है चुपके से। बिलोज मतलब होता है ऊंची मझधार, यानी महामझधार इसको बोलते हैं। स्लैप मतलब फिसलना होता है। फ्लोटिंग मतलब होता है तैरना। आइसबर्ग मतलब होता है हिमखंड। स्ट्रीम मतलब होता है धारा। तो अब शुरू करते हैं। Over the briny wave I go, नमकीन पानी के ऊपर मैं जाता हूँ। In spite of weather, in spite of snow, बर्फ वीदर के विरुद्ध, मौसम के विरुद्ध और बर्फ के विरुद्ध उसके ऊपर जाते हैं, जाता हूँ। What cares the hardly Eskimo, what cares the hardly Eskimo, Eskimo की शायद ही कोई उसको सुरक्षा करता है, केयर या परवाह करता है। In my little scuff, in my little scuff, छोटी सी मेरे नाव, विथ पैडल एंड लेंस, जिसमें पतवार और बर्छी लगा हुआ है, बर्छी है।
In glide where the floating billows dance. In I glide I glide मैं चुपके से where the floating billows dance वहाँ चला जाता हूँ, वहाँ जाता हूँ जहाँ पे ऊँची ऊँची लहरें, ऊँची ऊँची लहरें तैरती नृत्य करती है, ऊँची ऊँची लहरें तैरती है, नृत्य करती है। Round me the sea birds, जो सी बर्ड्स है, स्लैप एंड सोर, मेरे चारों ओर पास आती है और दूर चली जाती है, बहुत ऊँचे ऊँचे ऊपर की ओर चली जाती है और पास भी आती है। लाइक मी, मेरे ही तरह, they love the ocean's roar, मेरे ही तरह वो भी ओशिन का यानी समुद्र का जो लहरें होती है, जो गरजना होता है, वो भी पसंद करते हैं। Sometimes a floating iceberg glimmers, कभी कभी फ्लोटिंग आइसबर्ग जो तैरता हुआ हिमखंड है, जो तैरता हुआ हिमखंड है, वह चमकता है, दमकता है, प्रकाशित करता है। Above me with its melting streams, मेरे ऊपर ऐसा लगता है इट्स मेल्टिंग स्ट्रीम्स, इसका मतलब होता है कि पिघलता हुआ धाराएं मेरी ऊपर से बह रही है, मेरे ऊपर ही आने वाली है। Sometimes a rushing wave will fall, कुछ समय लगता है कि उधर से आता हुआ वेव मेरे ऊपर ही चला आएगा। Down on my skiff and covered it all, मेरा जो नाव है, छोटा सा नाव है, उसको पलट देगा एंड इसको ढक देगा और इसको ढक देगा। आगे कह रहा है but what cares I for a wave's attack, but what care I for a wave's care, लेकिन वह कौन है, वह क्या है जो वेव से जो आक्रमण, वेव जो आक्रमण करता है उससे हमको बचा सकता है, उसकी परवाह कर सकता है। With my paddle I right my little kayak, अपनी पतवार से, अपनी पतवार से अपनी नौका को, अपनी डोंगी को सही रास्ते पर, सही दिशा में उसको ले जाते हैं। एंड then उसके बाद इट्स वेट स्पीडली स्ट्रीम, और उसके बाद इसकी जो क्षमता है, इसकी जो वजन है, वह खुद ब खुद सुसज्जित करके आगे बढ़ जाता है। And over the water away I skim, और पानी के ऊपर तेज़ी से दौड़ते हुए हम उधर आगे की ओर निकल जाते हैं। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा, तो आप लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।